क्लास टेंथ के सभी विद्यार्थियों, आज अपन है ना हिंदी का, देखिए हिंदी का एक महत्वपूर्ण सा पेपर देखेंगे बट पांच फरवरी के दिन जिन बच्चों को टॉप करना है, इन बच्चों की तरह बिल्कुल निश्चिंत रहो। मैंने वादा किया कि टॉपर बनाऊंगा तो बनाऊंगा, ठीक है। नेताजी की मूर्ति पर चश्मा कौन लगाता था? कैप्टन चश्मे वाला। दूध का दूध और पानी का पानी का क्या अर्थ है? सही न्याय करना। देखिए साना साना हाथ जोड़ी जो है मधु कांकरिया जी की रचना है। सन सोलह सौ तैंतालीस से अठारह सौ तैंतालीस तक की जो रीतिकाल की समय सीमा है वो मानी गई है। और नागार्जुन की रचना जो है युगधारा है, ठीक है। और पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार किसे कहा जाता है? जब एक ही एक ही शब्द एक से अधिक बार उसकी आवृत्ति हो।
पंचवटी, पंचवटी में किस समास का उदाहरण है? देखिए जिसमें गिनती आई ना वो द्विगु समास होता है। कौन सा समास होता है? द्विगु समास होता है। कटाओ जो है भारत का स्विट्जरलैंड माना जाता है। जयशंकर प्रसाद की कविता हमारी पाठ्यपुस्तक में संकलित है, तो कौन सी कविता है उनकी? आत्मकथ्य। कामायनी एक क्या है? महाकाव्य है। ध्यान से समझना, जिस बच्चे को वास्तव में छह नंबर चाहिए ना, जितना मैं बता रहा हूँ कवर कर लो पेपर, उसके बाद में आप भले ही कुछ भी पढ़ो, पहले इतना तो कवर करो। और आपके यदि कहीं पे भी आप इस, इस कोचिंग जा रहे हो, उन सर से एक बार ज़रूर इस बारे में चर्चा करिएगा, ये पेपर कितने आईएमपी है, आएंगे या नहीं आएंगे। यही आएंगे भैया, सीधी सी बात बता दूं मैं आपको, ठीक है। एक से अधिक अर्थ देने वाले शब्द, एक से अधिक अर्थ जब देंगे कोई भी शब्द तो वो कहलाएंगे आपके अनेकार्थीय शब्द। यहाँ पर लिख देते हैं अने अनेकार्थीय शब्द। मन्नू भंडारी के पिता रसोई को क्या कहते थे? भटियार खाना कहा जाते थे, भट्टी भटियार खाना। नाटक जो होती है ना, नाटक, नाटक में कई अंग होते हैं, कई अंक, एपिसोड। और एकांकी में क्या होता है? एक एपिसोड होता है। यशपाल, यशपाल जी है, उनकी जो रचना है लखनवी अंदाज। उल्लू बनाना का आपका बन जाएगा मूर्ख बनाना। हीरोशिमा, जो हीरोशिमा है वो आपके आ जाएगी अणु बम विस्फोट। तुलसीदास, तुलसीदास की कवितावली आएगी। और काव्य की आत्मा को हम कहते हैं रस। सिंपल सी बात है। यथाशक्ति में कौन सा समास है? यथाशक्ति में अव्ययी भाव समास है।
अव्ययी भाव। मेरे द्वारा पुस्तक पढ़ी जा रही है, मैं कौन सा वाच्य है? तो मेरे द्वारा पुस्तक पढ़ी जाए उसमें कर्मवाच्य है। मधु कांकरिया की कौन सी रचना आपके पाठ्यक्रम में है? तो मधु कांकरिया जी की साना साना हाथ जोड़ी रचना है। तो यहाँ पे लिख देते हैं अपन साना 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 हाथ जोड़ी। श्री कृष्ण ने किसकी मर्यादा का पालन नहीं किया है? देखिए प्रेम की, तार तार कर दिया प्रेम को तो ठीक है भाई साहब, चिंदी चिंदी कर दिया। हाँ, खड़ी खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। ये रस सुनते से आदमी को अंदर से बिल्कुल है ना वीर रस आ जाता है, ऐसा मन मन करता है बिल्कुल ठोक दूँ दो चार को, है ना। चलो तो ये है। चिंतामणि किसकी रचना है? चिंतामणि जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल की है। आचार्य आचार्य रामचंद्र शुक्ल की है। सप्तऋषि, सप्तऋषि में कर्मधारय समास है, सत्य है असत्य है? तो यहाँ पर देखिए असत्य हो जाएगा, क्योंकि जिसमें भी गिनती आए वो द्विगु समास होता है। ठीक है भैया। भोलानाथ पिताजी के साथ जांदा रहता था, बिल्कुल सत्य है। लेखक की प्रत्येक रचना श्रेष्ठ होती है, ये आपका असत्य होगा, क्योंकि लेखक की सौ में से दो चार रचना श्रेष्ठ बनेगी। फसल हजारों खेतों खेतों का की मिट्टी का गुणधर्म है फसल, बिल्कुल सत्य है। चौपाई छंद में सोलह मात्राएं होती है, बिल्कुल सत्य बात है भैया। और बाल गोविंद भगत कबीर को साहब मानते थे, ये भी आपका सत्य हो जाएगा। हो गया। चलिए आगे है आपका क्वेश्चन नंबर छः से, जो हम अगले वीडियो में कवर करेंगे, पूरा सॉल्यूशन आपको कराऊंगा, समझाऊंगा भी सही जिसे इनको समझाए ना। काशी में में हो रहे कौन से परिवर्तन बिस्मिल्लाह खां को व्यथित कर रहे थे, लेखिका मन्नू भंडारी के व्यक्तित्व पर किन किन व्यक्तियों ने किस रूप में प्रभाव डाला। ठीक है, चलिए इसके बाद में यहाँ से देखिए आप, ये बाल भगत की जो भगत की पुत्रवधू ने अकेला क्यों नहीं छोड़ना चाहती थी, और यशपाल जी तथा यतीन्द्र मिश्र का साहित्यिक परिचय बताना है।
आप तो अच्छे से कवर कर लेना है ना। ये क्वेश्चन नंबर दस हो गया है। रीतिकाल की प्रमुख विशेषता बताइए, दो प्रगतिवादी काव्यों के नाम और उनकी एक एक रचना बताइए। जयशंकर प्रसाद और सूरदास की काव्यगत विशेषता की निम्न विशेषताएं निम्नलिखित बिंदुओं पर बताइए। दो रचनाएं भाव पक्ष, यहाँ से क्वेश्चन नंबर तेरह हो गया, ये क्वेश्चन नंबर चौदह हो गया। यहाँ से देखिए महाकाव्य किसे कहते हैं, रौद्र रस की विशेषताएं, चौपाई छंद की परिभाषा, नाटक और एकांकी में कोई दो अंतर, गद्य किसे कहते हैं। सिंपल सिंपल से प्रश्न आएंगे आपके और इनको आप अच्छे से कवर भी करोगे। मैं समझाऊंगा ना आपको पूरा सॉल्यूशन, चिंता किस बात की है। अनुच्छेद भी बताऊंगा, संवाद कैसे लिखना, वो सब कुछ आपको सिखाया जाएगा। यहाँ से देखिए बी एस सी लखन मृदु बानी अहो मुनीस महाभट मानी, ठीक है। जो परशुराम जी है ना, उनको क्रोध आ रहा था लखन की कड़वी बातें सुन सुनकर, है ना भैया। यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, ये क्वेश्चन नंबर बाईस है और अंतिम जो है ये रहा आपका।